सब्सक्राइब कीजिए जीयस फोरम विद वीके मिश्रा चैनल को और लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए दबाईए जैहन दोस्तों मैं वीके मिश्रा आज लेकर आया हूँ आपके लिए समय का निर्धारन हम लोग सामान भुगोल को पड़ रहे थे और उस सामान भुगोल में अक्षांस और देशांतर रेखाओं की बात हम लोगों ने कर लिया है आज हम लोगों को समझना है कि आखिर प्रिथवी पर समय का निर्धारन कैसे होता है मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था जब देशांतर रेखाओं की बताया तो उस समय आप से ये बात जरूर मैंने बताई थी कि यहां पर आपको ध्यान ये रखना है कि इन ही देशांतर रेखाओं के शहारे हम समय का निर्धारन करते हैं तो सबसे पहले आप यहां देख लीजे कि समय के निर्धारण के लिए हमारे पास कुल दो विधिया हैं एक विधि है अस्थानी समय और दूसरा है मानक समय तो अस्थानी समय का जो निर्धारण हम लोग करते हैं वो सूरी की लंबवत किरणों के आधार पर करते हैं जैसे कि आप अगर देखें तो पूर्वजों के द्वारा हमारे इस विधी का प्रयोग बहुत समय से किया जा रहा है। वो लोग क्या करते थे कि किसी घर की या किसी पेड़ की परचाई को देखकर ये बता देते थे कि इस समय आखिर वास्ताओं में शमय कितना हो रहा है। तो उसी का यहाँ पर आपको जिक्र किया गया है तो सूरी की अगर लंबवत किरणे हमारे सर पर पढ़ें और उससे बनने वाली जो परचाई है उसकी लंबाई बिलकुल सुन्य हो जाए तब हम कहेंगे कि यहाँ पर दोपहर का बारा बज़ा हुआ है। वर्तमाने में हम लोग पढ़ने लिखने के संदर में इसकी जर्चा नहीं करते हैं तो हम लोग बात करेंगे किसकी मानक समय की अब मानक समय में भी हम लोग यहाँ पर दो चीजें पढ़ेंगे एक आपको रहेगा कि बिश्व का मानक समय कैसे निर्धारित किया जाएगा औ और दूसरा होगा कि भारत का मानक समय कैसे हम लोग decide करेंगे। तो अगर यहाँ पर देखें तो बिश के मानक समय के लिए देशांतर रेखाओं के आधार पर ही किया गया है। और दूसरी चीज क्या है कि प्रिथवी के घुड़न के आधार पर आप जानते हैं कि प्रिथवी का जो बिंदू सूर के सामने है उसको हम कहते हैं कि यह अधा सौर बिंदू है या सब पोलर पॉइंट कहलाता है। अब इसके देशांतर का जो प्रतेक बिंदू है वो सूर के सामने से हो करके गुजरेगा। एक्जाम्पल के तोर पर अगर मैं आपसे बात करूं कि अगर यहाँ पर सूर्य चमक रहा है और इसके ठीक सामने कोई देशांतर है तो उस देशांतर के प्रत्तेक बिंदू पर सूर्य की लंबवत किरणे पढ़ेंगी लेकिन पृतिवी का जो बिंदू सूरी के सामने ठीक होगा उसे हम कहते हैं अधह सवर बिंदू अब इसी के आधार पर हमको पूरा का पूरा ये मैटर क्लियर करना है तो अब यहाँ पर अगर आप देखें तो हमारी जो पृतिवी है ये पूरा एक राउंड घूमने में कुल 24 घंटे का समय लेती है अब 24 घंटे में ये टोटल कितना घूम जाती है 360 डिगरी घूम जाती है तो 24 घंटे में कितना हुआ 360 डिगरी अब एक घंटे में कितना हो जाएगा तो 360 बटे 24 करेंगे तो मिलेगा आपको कितना 15 डिगरी अब 15 डिगरी यानि एक घंटे बराबर कितना हमको मिल गया 15 डिगरी अब घंटे को हम क्या लिख देंगे एक घंटे को हम 60 मिनट लिख सकते हैं तो 60 मिनट बराबर कितना हो गया 15 डिग्री अब हमको चाहिए 1 डिग्री बराबर कितना होगा तो 1 डिग्री बराबर 60 मिनट बटे 15 डिग्री हो जाएगा अब इस तरह से अगर निकालेंगे तो एक डिगरी बराबर चार मिनट यानि कि जो हमारी ये अर्थ है ये जब एक डिगरी देशांतर घूमेगी तो कुल चार मिनट का अंतर आ जाएगा टोटल कितना होगा 24 घंटे में घूमेगी और 24 घंटे में घूमेगी तो कुल ये 360 दिग्री देशांतर रेखाओं को पार कर जाती है अब ये हो गया आपका मानक समय ये आपको ध्यान में रखना है कि 1 डिग्री अगर घूमना है तो 4 मिनट का समय लगेगा या इसको भी ध्यान में रखियेगा कि 4 मिनट अगर घूमेगी तो एक डिग्री देशांतर रेखा को ये पार कर जाएगी अब दूसरी चीज जो आपको आती है कि कैसे हम इसका मिर्धाया था कि वर्ष 1884 में ही वासिंग गटन DC में एक सम्मेलन किया गया और उसी सम्मेलन के द्वारा जीरो डिग्री देशांतर रेखा को ग्रीन वीच में टाइम बताया गया यानि कि यहीं से सभी देशांतर रेखाओं के हम लोग गड़ना करेंगे इसलिए हमने इसको क्या माल लिया था जीरो डिग्री देशांतर रेखा या इसी को हमने अंतर राष्टिय समय रेखा कहा था या ग्रीन वीच मिन टाइम कहा था अब इसी रेखा के द्वारा हम लोगों ने अलग-अलग दो गोलार्धों का भी नरधारन किया था जैसे कि अगर ये जीरो डिगरी देशांतर रेखा है तो इसके इधर वाला क्या कहलाया था ये पूर्वी गोलार्ध था और इसको हमने क्या कहा था कि ये पस्चिमी गोलार्ध है तो पूरवी और पस्षिमी गोलार्थ में अब आप जानते हैं कि सूर्य किधर से अस्त होता है और किधर से उगता है तो यहाँ पर आप जानते हैं कि सूर्य जो है वो हमें पूरव की तरफ उगता हुआ दिखाई देता है क्योंकि प्रिथिवी हमारी जो है वो पस्सिम से पूरब की तरब मूब करती है तो जैसे जैसे ये मूब करने लगेगी वैसे वैसे क्या होगा इसका कोई न कोई एक भाग क्या होगा कि इसके सूरी के सम्मुख पढ़ने लगेगा और सूरी के सम्मुख जब पड़ेगा तो इस बात से ये confirm होने लगता है कि अब दिन हो रहा है और जो भाग इसके पीछे जाने लगता है वो क्या होता है कि वहाँ पर रात होने लगती है तो दिन और रात की घटना भी ऐसे ही होती है सूरी के शामने जो भाग प्रतिवी का पड़ेगा वहाँ पर दिन और जो पीछे चलता जाएगा उसको हम रात्री कहते हैं सेम वही कंडिशन यहाँ पर भी है यहाँ पर आपको एक ध्यान देना है कि अगर हम जीरो डिगरी देशांतर रेखा से पूरब की तरफ वाले इस गोलार्दे की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको समय हमेशा क्या होगा बढ़ा हुआ प्रतित होगा बढ़ा हुआ माना ज जैसे कि अगर आप अपने मोबाइल में जब टाइम सेट करते हैं नया नया जब मोबाइल खरीद के ले आते हैं और उसमें जब टाइम सेट करते हैं तब टाइम सेट करते समय आपको लिखा होता है ZMT से आपको कितना करना है प्लस पांच घंडे 30 मिनट आपको टाइम पढ़े चुकी है समय यहां प्लस में चल रहा है और अभी यहां समय माइनस में चल रहा है यानि कि अगर यहां पर सुरियोदय हो चुका है तो अभी यहां पर सुरियोदय होना बाकी है और यहां पर अभी क्या है रात्री का समय चल रहा है तो इस तरह से पूरी भी वाले क्या करते हैं प्लस लिखते हैं ZMT से और पस्यमी गोलार्द वाले क्या करेंगे माइनस लिखते हैं तो भारत के अंतरास्टी अब यहाँ पर एक चीज आप और समझ लें कि आखेर 5 घंटे 30 मिनट ही क्यों हम इसमें ऐड करते हैं तो आप जानते हैं कि 4 मिनट बराबर क 30 मिनट अब इस 330 मिनट से आप इसको 4 से अगर डिवाइट कर देंगे तो आपको डिगरी मिल जाएगी और डिगरी आपको वही मिलेगी जो भारत का मानक समय यानि कि 852 डिगरी पूर्वी देशांतर रेखा होती हैं अब यहाँ पर यह बाते आपको समझ में आ गई लेकिन दूसरी चीज है अंतर राष्टिय तिथी रेखा तो अंतर राष्टि तिथी रेखा के संदर में इसका भी नरधारन उसी समय 1884 में वाउसिंग गटन में ही किया गया था लेकिन यहाँ पर ध्यान ये आपको देना है कि अगर हम अंतर राष्टि तिथी रेखा को पर मुड़ी हुई है मतलब कि 180 डिग्री देशांतर रेखा जो है ठीक वो रेखा नहीं है बलकि क्या है कि उसके शहारे पर खीची गई एक अन्य कालपनिक रेखा है यानि कि इंटरनेशनल डेट लाइन जो है वो एक अधर इमेजनरी लाइन है जो कि पैलल टू 180 डिग्री ल बड़ा सवाल था कि आखिर ये अंतरराश्टी तिथी रेखा को कई जगहों पर मोड़ा क्यों नहीं गया क्यों इसको सीधा नहीं खीचा गया तो आप जानते हैं कि जब हम अंतरराश्टी तिथी रेखा को पूरब से पस्षिम या पस्षिम से पूरब किसी एक डारेक्श इंटरनेस्टल डेट लाइन को क्रॉस करें तो वहाँ पर हमको एक दिन लॉस हो जाता है अगर वेस्ट टू इस्ट जाएं तो एक दिन हमको गेन करना पड़ता है एक दिन हमको बढ़ोतरी मिल जाती है तो बड़ा जो सवाल था कि आखर इसको क्यों मोड़ा गया माल लिजे कि अगर आपके सामने यहां पर कोई एक ये छोटा सा देश है या द्वीप है और यहां से अगर अंतराश्टी तीथी रेखा गुजर जाती तो क्या होता उसी देश के एक हिस्से में छुट्टी चल रही होती संडे की और उसी देश के एक हिस्से में पढ़ाई चल रही होती बताए कितना बड़ा ये अन्याय होता आपके साथ कि यहां वाले छुट्टी मना रहे हैं पिक्निक पर गए हुए हैं और यहां वाले क्या कर रहे हैं पढ़ रहे हैं तो ये गलत होता आपके साथ अन्याय हो रहा था तो इसी को दूर करने के लिए जो ये समिती बनाई गई थी जो ये सम्मेलन बनाया गया था इन्होंने कहा कि हम उन जगहों से अंतराश्टी तिथी रेखा को हम लोग हटा दें जहां जहां पर कोई भी द्वीप छोटा मिलेगा या जहां पर किसी देश का भाग मिलेगा तो आप ध्यान दे कि यहां पर जो द्वीपी देश है अलास्का वाले छेतर में अल्यूशियन द्वीप का उसको क्या किया गया इसको डिवाइड होने से बचाने के लिए यहां पर मोड दिया गया यहाँ पर इसको बचाने के लिए मोड़ा गया उसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर फिजी, द्वीब, सामुह, न्यूजी लैंड, और स्टेलिया के भाग इन सब को बचाने के लिए आप देखें तो ये तीन जगहों पर बिचलित हुई है पहला बिचलन इसका यहां दूसरा बिचलन यहां और तीसरा बिचलन यहां बिचलन का मतलग कि 180 डिगरी से कहां कहां पर यह हट गई है और कितने जगहों पर यह मुड़ी हुई है बेंड कितने जगह पर हुई है तो एक ज इसको सिधा सिधा था लेकिन किधर मुड़ गई इधर तो दूसरा जगह यहां तीसरा यह चौथा यह पांचमा यह छटमा फिर उसके बाद सातमा और यह आठमा जो डॉट लाइन आप देख रहे हैं वास्तों में यहां से होकर इसको गुजरना चाहिए था जैसे कि इसको आ जाएगा कि कहां पर अंतरास्ती तिथी रेखा मुड़ी है और कितने समय जोन में पूरी प्रतिवी को समय जोन में कितने माटा गया यह तो कंफर्म हो गया कि अगर 360 डिगरी है तो 24 यानि कि 24 पार्ट में इसको हम लोग डिवाइट कर देंगे जिस देश का देशांतरी वि उस्तार longitudinal extension ज्यादा होगा वहाँ पर समय जोन की संख्या भी ज्यादा हो जाएगी तो उमीद करता हो कि यह चीजें आपको समझ में आ गई हैं अगर नहीं समझ में आई हैं तो बिना किसी संकोच के आप description में sorry आप comment box में हमको बताएं कि कैसे आपको और यह कहां पर चीजे आपको समझ में नहीं आई क्योंकि अगर हम लोग मेहनत कर रहे हैं साथ में कठिन परिस्रम कर रहे हैं तो बातें आपको समझ में भी आनी चाहिए अब दूसरा काम आपका होगा कि इस सवाल इस टॉपिक पर जितने भी सवाल आए हैं उन सवालों को आप कर लीजे मुझे उम्मीद है कि सवाल जब आप सॉल्ब करेंगे तो वहाँ पर आपको कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ेगा अगले वीडियो में हम लोग भारत के मानक समय की बात करेंगे वहाँ पर special reference हम लोग देंगे भारत के मानक समय की तो वहाँ पर मैं आपको कुछ सवाल भी बत करेंगे कहां से गुजरती है कितने राज्यों से होकर गुजरती है और भारत के दोनों छोरों पर समय का जो डिफरेंस दो घंटे का आता है वो कैसे आता है तो इनहीं सब बातों को लिएकर हम लोग अगले वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे और अगर वीडियो आपको से मुलाकात होगी तब तक लिए जैहिंद वंदे मात्रम